तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे ms word में डिफरेंट टाइप की लाइन बनाना और वो भी हम सब काम कीबोर्ड से करेंगे shortcut में। दोस्तों नॉर्मली तो हम इंसर्ट में जाकर यहाँ पर शेप्स के अंदर से लाइन लेकर इस तरह से लाइन ड्रॉ करते हैं, बट आज हम इस वीडियो में इस तरह से लाइन ड्रॉ नहीं करेंगे। सभी काम हम जो कीबोर्ड से करने वाले हैं, shortcut में बनाने वाले हैं सभी लाइन्स को। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें। वीडियो को पूरा देखने के बाद आप भी ईजिली इस टाइप की सभी लाइंस ड्रॉ कर पाएंगे कीबोर्ड से shortcut में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो दोस्तों सबसे पहले हमें कीबोर्ड से माइनस बटन प्रेस करना है। देखिए तीन या तीन से ज़्यादा बार आप माइनस बटन प्रेस करेंगे और जैसे ही कीबोर्ड से एंटर करेंगे तो हमारे पास ये स्ट्रेट लाइन आती है। इस तरह से हम लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं और यही लाइन हमें ठीक लेके आनी है तो हम कीबोर्ड से अंडरस्कोर प्रेस करेंगे तीन या तीन से ज़्यादा बार। तो शिफ्ट के साथ में अंडरस्कोर प्रेस करेंगे हम इस तरह से तीन या तीन से ज़्यादा बार प्रेस करेंगे और एंटर करते ही हमारे पास स्ट्रेट लाइन आती है थोड़ी सी थिक कलर में। अब हम कीबोर्ड से इसी टाइप से तीन बार इक्वल बटन प्रेस करेंगे या तीन से ज़्यादा बार भी कर सकते हैं और जैसे ही हम कीबोर्ड से एंटर करते हैं हमारे पास ड्यूल लाइन आती है इस तरह से। अभी हम कीबोर्ड से स्टार बटन को प्रेस करेंगे तीन या तीन से ज़्यादा बार और जैसे ही एंटर करते हैं तो हमारे पास डॉटेड लाइन आती है। और अगर हम कीबोर्ड से हैश बटन को टाइप करेंगे यहाँ पर तीन बार या तीन से ज़्यादा बार और एंटर करते ही हमारे पास इस तरह से जो ट्रिपल लाइन होती है इस डिज़ाइन में वो हम ला सकते हैं। अब यहीं पर कीबोर्ड से हम टिल्ट बटन को प्रेस करते हैं जो कि हमें कीबोर्ड में लेफ्ट साइड में टॉप की साइड में दिया होता है स्कैप बटन के जस्ट नीचे। तो हमें शिफ्ट के साथ में तीन बार इस बटन को प्रेस करना है और जैसे हम कीबोर्ड से एंटर करते हैं तो हमारे पास जिगजैग लाइन आती है इस तरह से। तो दोस्तों shortcut में हम इन सभी लाइंस को ड्रॉ कर सकते हैं ms word पर। इस तरह से हम लाइंस को ड्रॉ करते हुए अपने टाइम को भी सेव कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर shortcut में जब हम लाइन बनाते हैं तो इन लाइंस पर हम कलर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर हमें कभी भी लाइंस को कलरफुल बनाना है तो उसके लिए हम कीबोर्ड से एक shortcut की चलाएंगे ऑल्ट एच बी ओ। ये shortcut की चलाते साथ ही देखिए हमारे पास यहाँ पर बॉर्डर एंड सेटिंग का ऑप्शन खुलकर आएगा। अब यहाँ से हम अपनी लाइन डिसाइड कर सकते हैं कि हमें कौन सी लाइन यहाँ पर अप्लाई करनी है। सपोज करो हमने यहाँ पर ये लाइन चुनी, लाइन का हम यहाँ से कलर भी दे सकते हैं, जो भी लाइन कलर हमें यहाँ पर चाहिए हम यहाँ से चूज कर लेंगे। अब ये लाइन जो है हमें वो कहाँ पर अप्लाई करनी है, अपने पैराग्राफ के चारों साइड में अप्लाई करनी है या फिर सिर्फ टॉप एंड बॉटम पर अप्लाई करनी है। तो लेफ्ट और राइट से हम यहाँ पर रिमूव कर देंगे इनको इस तरह से। और अगर सिर्फ बॉटम या टॉप पर चाहिए तो हम यहाँ से इस तरह से कोई भी ऑप्शन को अप्लाई और रिमूव कर सकते हैं। इतना सब सेट करने के बाद जैसे ही हम ओके करते हैं तो हमारे पास देखिए इस तरह से लाइन यहाँ पर आ जाती है। तो दोस्तों इन सभी तरह से हम ms word पर लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह के कंप्यूटर कोर्सेज से रिलेटेड वीडियोस देखते रहने के लिए। Thank you, thank you very much.